अरे नहीं यार, आज नहीं, आज नहीं सुनते इस म्यूज़िक को, फिर किसी दिन सुन लेंगे। मैं जानता हूँ कि आपका दिल भी करता है कि microbiology का नाम सुन के म्यूज़िक सुनने का, लेकिन आज मैं जो टॉपिक आपको पढ़ाने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप म्यूज़िक को छोड़ें और इस पे कंसंट्रेट करें, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम में बैठे होंगे तो इस टॉपिक की आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी और जब ये एग्ज़ाम में आया हुआ होगा तो आप कहेंगे कि भाई ने सही कहा था। तो हम इस टॉपिक को शुरू करते हैं। और मैं ये भी जानता हूँ कि microbiology बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है, लेकिन मैंने आपके लिए जो ये स्लाइड बनाई है ये टू the point है और मेन सब चीज़ें यहाँ पे इसमें कवर की हैं, तो आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, बस इसको पूरी तवज्जो से सुनना है और गौर से सुनना है और इंशाल्लाह आपको हर एक चीज़ यहाँ पे समझ आ जाएगी। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक ए एम साइंस को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार कर दो यार। आपके मतलब मुझे पता है कि मेडिकल कॉलेजेस में एक एक क्लास में एक सौ लोग होते हैं, तो सौ लोगों को इनवाइट करो ना यार, सब्सक्राइब करो, जल्दी करो, क्योंकि मुझे आपके सब्सक्राइबर यहाँ पे नज़र आने चाहिए, क्योंकि मैं अपना यहाँ पे नॉलेज के साइंस दे रहा हूँ, तो आप भी अपने सब्सक्राइबर के साइन लाजमी दो यहाँ पे। तो वापस आते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो Streptococcus Pyogenes है। आपने देखा कि हमने जो स्टेफिलोकोकस के तीनों बैक्टीरिया थे वो हमने डिस्कस डिटेल में कर लिए हैं। ये बैक्टीरिया बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हमने इसकी हर एक चीज़ को टू the point detail में तो नहीं, मतलब समझाने के लिए आपको मैं थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन जो मेन बातें हैं वो मैं आपको बता दूंगा जो आपने इसमें याद रखनी है, क्योंकि बुक में जब आप खोलेंगे तो इस बहुत ही ज़्यादा रैंडम और अरेंज करके नहीं होता, तो इसमें मैंने सब कुछ टू the point यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। तो चलिए इस टॉपिक को शुरू करते हैं। और सबसे पहले चलें जी, सबसे पहले हम यहाँ पे इस स्लाइड को पूरा स्लाइड शेयर व्यू में कर लेते हैं और इस स्लाइड को शुरू करते हैं। आज हमने पढ़ना है Streptococcus Pyogenes. ये क्या है? ये group a streptococcus है। अब ये ग्राम पॉजिटिव हमने शुरू किए हुए हैं, आपने याद रखना है। स्टेफिलोकोकस पढ़ लिए थे, अब streptococcus का ये पहला बैक्टीरिया है पायोजीन्स। तो streptococcus के जो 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 बैक्टीरिया थे वो हमने पहले भी ये स्लाइड डिस्कस की थी कि इसमें सबसे पहला पायरोजी पायोजीन्स है, दूसरा एगलेक्शियाई है, तीसरा नमूनिया है, चौथा विरिडेंस है। इन चारों को आपने इकट्ठा याद रखना है। जो पांचवा है वो एंटेरोकोकस फिकैलस है, वो थोड़ा सा डिफरेंट है तो उसको अलग से याद रखना है। और ये भी मैंने आपको बताया था कि इनके दूसरे नाम आपने लाजमी याद रखने हैं, क्योंकि यही एमसीक्यूज़ में अक्सर आते हैं और भूल भी जाते हैं, भूल जाते हैं यार, मुझे पता है, क्योंकि मुझे खुद भूल जाते हैं तो सबको ही भूल जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि हमने जो पढ़ना है पायोजीन्स वो group a streptococci है।
सबसे पहले हम इसकी डिजीज़ डिस्कस करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट जो होती है वो डिजीज़ में ही पैदा होती है कि बंदे को सबसे पहले डिजीज़ का पता होना चाहिए। बाकी सब बंदे को बोरिंग लगता है, लेकिन डिजीज़ पे इंसान थोड़ा बहुत कंसंट्रेट करता है, तो आपने इस पे मेन कंसंट्रेट करना है, क्योंकि डिजीज़ आ गए तो आप आसानी से सिनेरियो कर लोगे। तो सबसे पहले जो डिजीज़ ये तीन किस्म की करवाता है। पायोजीन्स है तो पायोजीन से आपने नाम याद रखना है कि पस प्रोड्यूसिंग यानी सपुरेटिव डिजीज़, और सपुरेटिव में भी फिर आगे डिफ्रेंसिएशन है कि लोकल क्लास, लोकल और डेसिमिनेटेड। ये आगे चल के डिटेल में अभी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद नॉन सपुरेटिव है कि जिसमें पस वगैरह नहीं बनती, वो भी कुछ डिजीज़ हैं जो ये काज करता है, उसमें इम्यूनोलॉजिकल डिजीज़ आ जाएंगी कुछ। इसके अलावा टॉक्सीजेनिक इन्फेक्शंस भी काज करता है। अब आप यहाँ पे देखें कि सपुरेटिव जो है, हम जितने भी अब तक हमने चौथा बैक्टीरिया आज पढ़ रहे हैं, सब में सपुरेटिव था, पायोजेन पायोजेनिक बैक्टीरिया थे, सब सब में पस बन रही थी। तो ना ये इसका नाम ही पायोजेनिक है तो डेफिनेटली इसमें भी बन रही है। इसके अलावा टॉक्सीजेनिक आप यहाँ पे देखें, टॉक्सिजेनिक भी एक बैक्टीरिया हमने पढ़ा है जो सबसे पहले था, वो ऑरियस था, स्टेफिलोकोकस ऑरियस, वो भी टॉक्सीजेनिक था। तो आपने microbiology को कंपेयर करके पढ़ना है। जब आप कंपेयर करेंगे तो आपको बोरिंग भी नहीं और थोड़ा बहुत याद भी रहेगा। आप एक बैक्टीरिया को दूसरे के साथ कंपेयर करो, आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। अब हम सबसे पहले आते हैं कि पायोजेनिक में जो लोकल इन्फेक्शंस थे सबसे पहले उनको डिस्कस करते हैं कि उसमें क्या क्या होता है। अब आपने थंबनेल में भी देखा होगा कि उसमें एक गले के ऊपर इन्फेक्शन दिखाया गया था, उसका मतलब यही था कि ये जो सारी कहानी है इस बैक्टीरिया की वो फ्रेंजाइटिस से ही शुरू होती है। फ्रेंजाइटिस क्या है कि फेरिंग्स की इन्फ्लेमेशन हो जाना और उसमें सोर थ्रोट, इससे तो आप बखूबी वाकिफ़ ही होंगे कि सोर थ्रोट जब सबसे पहले होता है तो मोस्ट कॉमनली फिर इसी से ही कहानी स्टार्ट हो जाती है इस बैक्टीरिया की। फ्रेंजाइटिस और डिजीज़ में भी होता है, वायरल इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो आपने ये याद रखना है लाजमी। अब ये जो फ्रेंजाइटिस है ये होता क्या है, आगे मैं आपको एक पिक्चर भी दिखाता हूँ कि यहाँ पे आप देखें ये ये पिक्चर है, इसमें इसमें क्या होती है कि एरिथीमा और swelling of the soft palate, uvula और पोस्टीरियर फेरेंक्स। अब आप कहोगे यार यूवुला, यूवुला ये बहुत ज़्यादा लोग गलत पढ़ते हैं, युलवा और पता नहीं क्या क्या पढ़ते रहते हैं, यूवुला इसको बोलते हैं बेसिकली। <laughs> तो आपने परेशान नहीं होना। तो यहाँ पे आप देखें, इस पिक्चर में देखें गौर से कि यहाँ पे ये ये यूवुला होता है, ये जो है सॉफ्ट पैलेट है, और ये पीछे वाला जो इलाका है ये सारा पोस्टीरियर फेरेंक्स है। तो अब यहाँ पे देखें ये एरिथीमा रेडनेस स्वेलिंग हुई हुई है, यूवुला की भी यहाँ पे स्वेलिंग हुई हुई है। तो ये फ्रेंजाइटिस को यहाँ पे दिखाया गया है कि इस तरह की क्लिनिकल पिक्चर ये शो करता है। ये डॉक्टर्स अमूमन देख लेते हैं, ईएनटी स्पेशलिस्ट। इसके बाद जो है पहला इन्फेक्शन तो ये लोकल पायोजेनिक का ये वाला हो गया। अगले जो सारे इन्फेक्शन है वो स्किन से रिलेटेड हैं। अभी आप यहाँ पे देखें कि कलर्स की को चेंज किया गया है कि ये सारे जो स्किन के इन्फेक्शन है वो येलो हैं और एक जो है फ्रेंजाइटिस वो ब्लू है। तो आपने ये डिफरेंस यहाँ पे याद रखना है। अब सब स्किन में जो चार इन्फेक्शन है वो हैं, सबसे पहला है इम्पेटिगो, दूसरा है सेलुलाइटिस, तीसरा एरिसिपिलास और चौथा है नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस। अब जो एम्पेटिगो है, अब ये दूसरी बार यहाँ पे आ रहा है, आपने स्टेफिलोकोकस ऑरियस में भी पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो ये आपने याद रखना है कि उसमें मैंने आपको बताया था कि जो दूसरा इम्पेटिगो का बैक्टीरिया है जो काज करता है वो स्टेफलो Streptococcus Pyogenes है, तो यहाँ भी उसका तज़किरा आ चुका है। इम्पेटिगो क्या था? ये ये था कि क्रॉप ऑफ वेजिकल्स बन रही होती हैं, जैसे यहाँ पे मैंने पिक्चर भी दोबारा लगा दिया है, यहाँ पे इस बच्चे की आप देख सकते हैं क्योंकि इन्फेंट्स में बहुत ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे इस, इसकी क्रॉप्स ऑफ वेजिकल्स बन रही हैं। वेजिकल ये होता है कि फ्लूइड फील्ड कैविटी कह सकते हैं इसको, और ये हनी कलर्ड जैसे शहद के रंग की तरह की होती हैं, तो आप यहाँ पे इसको आसानी के साथ डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। दूसरा जो चीज़ है वो है यहाँ पे सेलुलाइटिस इसमें हो रही होती है। सेलुलाइटिस भी स्किन डिजीज़ है, लेकिन इसमें क्या होता है कि erythema, pain, swelling of the lower layer मुख्तलिफ़ किस्म के रीजन्स और फुट की होती है। ये मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ, यहाँ पे आप इस पिक्चर को देखें। अब सेलुलाइटिस जो है ये अमूमन लोअर एक्सट्रीमिटीज़ की भी होती है, लेकिन इसके अलावा भी डिफरेंट ऑर्गन्स की हो सकती है। आप यहाँ पे देखें ये रेडनेस है, यहाँ पे ये एरिथीमा इसको कहेंगे। इसके अलावा ये स्वेल भी किया हुआ है, आप देखें बहुत ज़्यादा पाँव। तो ये डोर्सम ऑफ the foot यहाँ पे दिखाया गया है कि फुट का जो ऊपर वाला हिस्सा है उसको डोर्सम बोलते हैं, तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई गई है। सेलुलाइटिस आपने याद रखना है कि मोस्ट कॉमन है इसमें, इम्पेटिगो तो और बैक्टीरिया में भी है। अब जो चीज़ें कॉमन होंगी बैक्टीरिया में वो आपने बस याद रखनी है, लेकिन जो जो मेन होगी ना, जो उस बैक्टीरिया में सिर्फ उसी में हो रही होगी वो आपने लाजमी याद रखनी है। उसके बाद जो एरिसिपिलास है, जैसे ये यहाँ पे हो रहा है, ये क्या होता है? ये होता है कि वेल डिमार्केटेड एक बॉर्डर बन जाता है इन्फ्लेमे इन्फ्लेम्ड एरिया का upper layer of the skin. अब एरिसिपिलास और सेलुलाइटिस में एक डिफरेंस होता है मेन कि जो एरिसिपिलास है ये upper layer of the skin पे होता है और जो सेलुलाइटिस है वो थोड़ा सा lower layer of the skin पे होता है। ये मेन डिफरेंस आपने इसमें लाजमी याद रखना है। उसके बाद जो है एरिसिपिलास की मैं आपको यहाँ पे तस्वीर दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके फेस पे ये एक वेल डिमार्केटेड मार्क बॉर्डर है कि मतलब इसके मार्जिन्स जो हैं वो वेल डिमार्केटेड हैं, इन्फ्लेमेशन हुई हुई है। आप यहाँ पे देखें रेडनेस वगैरह आपको शो हो रही है। तो जो एरिसिपिलास है इसकी ये मेन काज जो है वो पायोजीन्स ही होता है, तो ये याद रखना है। उसके अलावा जो अगली चीज़ है वो नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस है। अब ये भी और बैक्टीरिया भी करवाते हैं, लेकिन दो बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा कॉमन है तो मैं आपको दोनों बता देता हूँ। एक जो है वो क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस होता है और दूसरा जो हम अभी पढ़ रहे हैं पायोजीन्स, ये करवाते हैं। नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस क्या होता है? इसको हम स्ट्रेप्टोकोकल गैंग्रीन भी बोल सकते हैं क्योंकि स्ट्रेप्टोकोकल बैक्टीरिया और गैंग्रीन क्या होती है?
गैंग्रीन ये होती है कि नेक्रोटाइजिंग नेक्रोज्ड एरिया अगर बहुत ज़्यादा हो जाए, अगर उसकी ब्लड सप्लाई थोड़ी सी कम हो जाए, नेक्रोसिस भी हो और उसकी नेक्रोसिस ब्लड सप्लाई की कम होने की वजह से हो, तो उसको गैंग्रीन बोला जाता है। इसके अलावा यहाँ पे ये जो है नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस, ये अमूमन पर्पल या रेड शो होता है। आगे परफ्रिंजेस में इसको हम और डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसके भी दो बैक्टीरिया आपको बता दिए हैं, तो आपने ये डिफरेंस याद रखना है। नेक्स्ट हम आते हैं डेसिमिनेटेड पायोजेनिक इन्फेक्शन। लोकल तो हमने डिस्कस कर लिए, अब हम स्टेप बाय स्टेप आगे चलेंगे। इसमें सबसे पहले सेप्सिस होगी, ज़ाहिरी बात है डेसिमिनेटेड है तो फैल जाएगा पूरा, केमिकल्स और साइटोकाइन्स रिलीज होंगे तो सेप्सिस होना लाजमी है। इसके अलावा हार्ट में एक डिजीज़ ये करवाएगा सब एक्यूट बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस। अब आप यहाँ पे देखें सेप्सिस हर बैक्टी-, पिछले बैक्टीरिया में भी हो रही थी, अब एंडोकार्डाइटिस वो भी हमने जितने बैक्टीरिया पढ़े हैं सब में हो रही है। तो आप ये कुछ चीज़ें जो कॉमन है ये आप हर बैक्टीरिया के लिए याद रख सकते हैं जो कि तरतीब में आ रहे हैं, लेकिन जो डिफरेंशिएटेड पॉइंट थे वो आपने अलग रखने हैं। अब जो एंडोकार्डाइटिस है ये विरिडेंस जो है इसकी बहुत ज़्यादा कॉमन काज है, लेकिन ये बैक्टीरिया भी करवाता है। अब एंडोकार्डाइटिस क्या है कि inflammation of the endothelial lining of the heart. और यहाँ पे आप पिक्चर में अगर देखें कि ये आपको एक वाइट सी वो नज़र आ रही है कि एबनॉर्मल टिश्यू टाइप या स्वेलिंग टाइप आप इसको कह सकते हैं, एबनॉर्मल ग्रोथ जिसे वेजिटेशन बोल सकते हैं, ये माइट्रल वाल्व के ऊपर यहाँ पे शो हो रही है। Vegetation, abnormal growth on mitral valve, vegetation term आपने याद रखनी है, इसका मतलब यही होता है कि एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाना किसी टिश्यू की, तो उसको वेजिटेशन बोलते हैं। तो ये दो, दो डिजीजेज आपने याद रखनी है। उसके बाद हम जाते हैं नेक्स्ट, इससे जो जो डिजीजेज होती हैं उसके बाद है इम्यून मेडिएटेड डिजीजेज, जो हमने नॉन सपुरेटिव में पढ़ा था, इसको हम पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल भी बोलते हैं। ये तीनों नाम है इसके, ये आपने याद रखने हैं। इसमें जो सबसे पहली डिजीज़ है वो है रूमेटिक फीवर और दूसरी है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। हम थोड़ा सा इसमें देख लेंगे रूमेटिक फीवर क्या होता है और ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस क्या होता है। अब जो रूमेटिक फीवर है उसमें फ्रेंजाइटिस होती है, मैंने आपको कहा कहानी फ्रेंजाइटिस से ही शुरू होगी ये सारी, तो आपने ये याद रखना है। दूसरा जो उसमें फिर सिम्टम आता है वो मिट्रल वाल्व स्टीनोसिस होती है। जो मिट्रल वाल्व हार्ट में होता है उस वो थोड़ा सा तंग हो जाता है, ब्लड सप्लाई फिर नहीं जा पाती और फिर सांस बंद होना शुरू हो जाता है, ब्लड सप्लाई रुक जाती है और सिम्टम्स शुरू हो जाते हैं। अब रूमेटिक फीवर के लिए एक बहुत ही मशहूर क्राइटेरिया है जोन्स का, पता नहीं ये जोन्स कौन था, बस उसने जो क्राइटेरिया बना दिया, अब स्टूडेंट्स को जो भी हो याद तो करना है तो आपने इसको याद कर लेना है। इसमें क्या है कि पॉलीआर्थराइटिस सबसे पहले, अब आप इसके जो वर्ड्स हैं इसी से ही इसको याद रख सकते हैं। बेसिकली एक पूरा निमोनिक ही है जोन्स क्राइटेरिया। जोन्स ओ से आपने याद रखना है, जॉन से आपने याद रखना है कि जॉइंट्स पॉलीआर्थराइटिस, और ओ से आपने याद रखना है कि हार्ट डिजीजेस, एन से आपने याद रखना है कि नोड्यूल्स, और ई से आपने याद रखना है एरिथीमा मार्जिनेटम, और एस से याद रखना है कि सिडहैम कोरिया, सिडनहैम कोरिया। तो अब मैं आपको एक थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये डिजीज़ हैं क्या क्या। पॉलीआर्थराइटिस ये है कि पॉली मीन मैनी और arthritis mean inflammation of the joint. अगर बहुत ज़्यादा जॉइंट्स की इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होना शुरू हो जाए तो उसको पॉलीआर्थराइटिस बोलते हैं। उसके बाद जो हार्ट डिजीज़ हैं उसमें वही हो गई मिट्रल वाल्व स्टीनोसिस, एंडोकार्डाइटिस वगैरह। उसके बाद है सबक्यूटेनियस नोड्यूल्स, स्किन की जो डीप लेयर है उसके अंदर कुछ नोड्यूल्स बनना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा जो होती है इसमें एरिथीमा मार्जिनेटम है कि स्किन की ऊपर वाली लेयर में स्वेलिंग वगैरह या रैश वगैरह बन जाना, उसको बोलते हैं एरिथीमा मार्जिनेटम। इसके अलावा सेडन हैम कोरिया हो जाता है, ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, इसमें अब नॉर्मल मूवमेंट स्टार्ट हो जाती हैं बॉडी की, आर्म्स की, लेग्स की, इस किस्म की। तो ये पूरा एक पाँच छः क्राइटेरिया ये आपने इसमें लाजमी याद रखने हैं, क्योंकि पेपर या सिनेरियो में इसी तरह के सिनेरियो में इस तरह के सिम्टम्स बता देते हैं और फिर डायग्नोस करना पड़ता है, तो ये आपने सारे क्राइटेरिया लाजमी याद रखने हैं। उसके बाद जो दूसरी डिजीज़ है वो है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। इसका साफ मतलब है कि आइटिस मीन इन्फ्लेमेशन और nephritis mean inflammation of the nephron या ग्लोमेरुलाई, इसकी इन्फ्लेमेशन हो जाती है। इसके दो ही मेन सिम्टम जो शो होते हैं कि फेशियल एडीमा हो जाता है, उसके अलावा कोला कलर यूरिन बन जाता है। ज़ाहिरी बात है कि ग्लोमेरुलस वो हो रहा है, मतलब इन्फ्लेमेशन उसमें हो रही है, तो ज़ाहिरी बात है उसने जो यूरिन निकालना है तो उसमें वो कुछ चेंजिंग्स लाएगा, तो उसका कलर वो कोला कलर कर देता है। कोला कलर यूरिन एक और भी एक्सरसाइज अगर बहुत ज़्यादा सीवियर की जाए तो उसकी वजह से भी हो जाता है। तो मेन जो आपने याद रखने यहाँ पे डिजीज़ के नाम तो लाजमी याद रखने हैं, अगर बीच में आपको थोड़ा सा पता हो कि उसमें क्या क्या सिम्टम्स हो रहे हैं तो वो वेल एंड गुड है। उसके बाद अगले जो इसके इन्फेक्शन है टॉक्सीजेनिक इन्फेक्शन, जो आखिरी इन्फेक्शन है इसके, इसमें दो तरह के इन्फेक्शन है कि टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम और स्कारलेट फीवर। अब आप यहाँ पे देखें कि टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हमने एक और बैक्टीरिया में भी पढ़ा था, हाँ आपको याद आ गया होगा, वो था कि स्टेफिलोकोकस ऑरियस, उसमें टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हो रहा था। सिस्टेमिक सिम्टम्स आ रहे थे क्योंकि टॉक्सिन्स बहुत ज़्यादा रिलीज़ होना शुरू हो जाता है, वो पूरी बॉडी में फैल जाता है, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर्स करवा देता है। नई चीज़ जो यहाँ पे है वो है स्कारलेट फीवर, ये बहुत अहम है, आपने याद रखना क्योंकि ये इसी बैक्टीरिया में ही हो रहा है। जो मेन बात है वो आपने कभी नहीं भूलनी क्योंकि इसी से ही आप डायग्नोज करते हो।
स्कारलेट फीवर के आपके दो तीन क्राइटेरिया जो आपने याद रखने हैं कि इसमें स्ट्रॉबेरी टंग हो जाती है। स्ट्रॉबेरी तो आपने खाई ही होगी <clears throat> तो आपने उसी से याद रखना है कि स्ट्रॉबेरी टंग हो जाती है। उसके बाद जो है फ्रेंजाइटिस, भाई कहानी फ्रेंजाइटिस से शुरू हुई थी तो ये कैसे भूलेंगे आप, ठीक है। आगे चलते हैं। उसके बाद है डिफरेंट किस्म के रैश बन जाने, रैश बनेंगे इसमें। रैश क्या होता है बेसिकली, ये होता है कि अगर कोई भी जहाँ भी रैश बनेंगे तो थोड़ी सी वो स्किन स्वेलन हो जाना या उसमें इरिटेशन पेन वगैरह स्टार्ट हो जाना, तो उसको रैश बोला जाता है। तो इसमें ये तीन चीज़ें बनना शुरू हो जाएंगी। स्कारलेट से ही आपने याद रखना है कि स्वेलिंग, रैश, स्ट्रॉबेरी, इस किस्म के लफ्ज़ याद रखने हैं आपने। तो ये हो गई दो डिजीज़, ये याद रखनी है। उसके बाद डिजीज़ से हुआ काम तमाम हमारा, बस वही अहम था। अब तो आसानी है आगे, बस थोड़ी सी Pathogenesis है। उसके बाद हैबिटेट जो है इसका जो मेन है वो थ्रोट है। कहानी फ्रेंजाइटिस से स्टार्ट हुई थी तो हैबिटेट थ्रोट ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद स्किन इन्फेक्शन है, हाँ लोकल पायोजेनिक स्किन इन्फेक्शन जो हमने डिस्कस की है, तो स्किन इसका हैबिटेट है, ठीक है। उसके बाद transmission इसकी कैसे होती है, रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से होती है। अब आपने ये वर्ड बहुत ज़्यादा सुना होगा क्योंकि आगे वायर वायरोलॉजी में भी हम पढ़ेंगे, क्लिनिकल वायरोलॉजी में, कि उसमें भी रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के बहुत ज़्यादा वायरस हैं जो इससे फैलते हैं। कोरोना वायरस का आपने नाम सुना होगा, सुना क्या होगा, सभी उससे परेशान है यार। तो आपने उसमें सुना होगा कि रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स की वजह से वो फैलता है, तो इसीलिए हम लोग मास्क लगा के रखते हैं, यही वजह है। अब ये रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स होते क्या हैं ये मैं आपको बताता हूँ। ये जो है स्मॉल एक्वस ड्रॉपलेट हैं जो कि हम इनहेलेशन नहीं, जब एक्सहेल करते हैं तो उसमें निकलते हैं, उसको ये बोला जाता है। और इसके अंदर म्यूकस या सलाइवा कुछ भी उसमें हो सकता है, तो इसको ड्रॉपलेट्स वगैरह बोला जाता है। तो इसीलिए जब हम एक्सहेल करते हैं तो वो ड्रॉपलेट्स निकलते रहते हैं, तो उसी से बचने के लिए लोग अभी इस चीज़ का एहतियात कर रहे हैं। नेक्स्ट जाते हैं हम Pathogenesis में। तो अब Pathogenesis भी इसकी उतनी ही होगी जितनी इसकी डिजीज़ थी। अब हम हर डिजीज़ का एक एक पैथोजन या एक एक टॉक्सिन एंजाइम जो कुछ होगा वो इसका आपने याद रखना है, ठीक है। अब देखें यहाँ पे मैंने एंजाइम्स को इकट्ठा कर दिया है, टॉक्सिन्स को इकट्ठा कर दिया है, इम्यूनोलॉजिकल Pathogenesis को इकट्ठा कर दिया आपकी आसानी के लिए। अब आपने हर डिजीज़ का एक एक टॉक्सिन याद रखना है। यार इतना आसान है, अब और क्या करे बंदा यार, एक एक डिजीज़ के एक टॉक्सिन तो याद कर ही सकता है, डिजीज़ के नाम तो याद कर ही सकता है बंदा, ठीक है। अब सबसे पहले हम यहाँ पे एंजाइम्स डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला एंजाइम है वो हाइलुरोनिडेज है, दूसरा स्ट्रेप्टोकाइनेज है, तीसरा डीएनएज है, चौथा आईजीए डेग्रीडेटिंग डेग्रीडेटिंग एंजाइम। <clears throat> सबसे पहला जो एंजाइम है उसको डिस्कस करते हैं कि हाइलुरोनिडेज। ये क्या करता है, ये स्किन में होता है और ये स्किन की ब्रेक डाउन करवा देता है और ब्रेक डाउन करवाने के बाद फिर उसकी स्प्रेडिंग करवा देता है सबक्यूटेनियसली। तो ये स्किन इन्फेक्शन में इन्वॉल्व होता है। अब आपने जो स्किन के जितने भी इन्फेक्शन हैं इसमें हो रहे हैं उसके लिए बस एक वर्ड याद रखना है कि हाइलुरोनिडेज, बस इतना आसान है। बस इसमें जितने भी सपुरेटिव या स्किन के इन्फेक्शन हो रहे हैं जैसे सेलुलाइटिस, इम्पिटिगो, जितने हमने डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद डेसिमिनेटेड इन्फेक्शंस पे आते हैं, उसकी Pathogenesis क्या होनी चाहिए। स्ट्रेप्टोकाइनेज को याद रखना है यार, एक वर्ड है। फिर फाइब्रिनोलाइसिन इसमें होता है, इसको दूसरा नाम फाइब्रिनोलाइसिन है। ये क्या होता है कि ये क्लॉट्स को तोड़ता है, प्लाज्मिनोजेन को प्लाज्मिन में कन्वर्ट कर देगा, थ्रोम्बाई एम्बोलाई जो बन रहे होंगे उसको तोड़ेगा। तो ये तकरीबन हार्ट के इन्फेक्शन करवा देता है बहुत ज़्यादा। तो उसके लिए आपने डेसिमिनेटेड या हार्ट के लिए ये याद रख लेना है, डेसिमिनेटेड नहीं लेकिन हार्ट के लिए आपने इसको याद रख लेना है हार्ट डिजीज़ के लिए। उसके बाद ये दो एंजाइम तो हो गए इसके, बाकी जो हैं अगले दो एंजाइम हैं वो हैं इम्यूनोलॉजिकल डिजीज़ के। इम्यूनोलॉजिकल डिजीज़ कौन सी थी? वो थी रूमेटिक फीवर और ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस वाली। उसमें डीएनएज एक इंपॉर्टेंट है जिसका दूसरा नाम है स्ट्रेप्टोडोर्नेज। ये क्या करता है कि ये डीएनए को डेग्रीगेट करता है, जैसे डीएनएज है तो जाहिर बात है डीएनए को डेग्रीगेट करेगा। उसके बाद क्या होगा, जो उसका एग्जीड्यूट बन जाएगा, जाहिर बात उसने डीएनए को डेग्रीगेट कर दिया तो एक्सीड्यूट उसका बनेगा या कोई नेक्रोटिक टिश्यू बन जाएगा उसके इम्यून रिएक्शन की सूरत में, तो फिर उसको बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। उसके बाद जो अगला एंजाइम है वो ये जो डीएनएज है ये ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस में यूज़ होता है, इसका ये आगे चल के हम पढ़ेंगे अभी। आईजीए डेग्रीगेटिंग एंजाइम है। उसके बाद ये क्या करता है कि ये प्रोटीएज है जो कि आईजीए हैवी चेन को तोड़ता है। ये भी डीएनएज के साथ मिलके आगे काम करता है क्योंकि ताकि आगे जाके ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस करवाएगा। प्रोटीन्स प्रोटी प्रोटीएज है ना कि प्रोटीन को तोड़ेगा ग्लोमेरुलर मेम्ब्रेन में और फिर उसकी इन्फ्लेमेशन करवा देता है। तो ये दोनों आपने ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस के लिए याद रखने हैं लफ्ज़, डीएनएज और आईजीए डेग्रीडेज। अब ये बाकी सारी एक्सप्लेनेशन आपको समझाने के लिए है यार, ये स्लाइड इतनी लंबी नहीं है, आप एवं ही परेशान हो जाते हो। उसके बाद जो है इम्यूनोलॉजिकल Pathogenesis, जो रूमेटिक फीवर और वो ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस थी उसकी क्या क्या चीज़ें हैं उसमें। उसमें आपने एक एंटीबॉडी याद रखना है और दूसरा एम प्रोटीन याद रखना है, ये दो चीज़ें मेन इसमें इन्वॉल्व होती हैं। अब आप यहाँ पे देखें कि इम्यूनोलॉजिकल है तो ज़ाहिर बात है कोई एक एंटीजन होगा फिर उसकी एंटीबॉडी बनेगी। अब एंटीबॉडी तो उसकी बॉडी में ही बनेगी और एंटीजन क्या होगा, वो बैक्टीरिया ही होगा जो ये नॉन सपोरेटिव डिजीज़ काज कर रहा है। दूसरा जो है एम प्रोटीन याद रखना है जो कि इम्पीड करता है फेगोसाइटोसिस को।
वेरुलेंस फैक्टर है मेन जो है जिसका रोमेटोजेनिक और नेफ्रोटोजेनिक, जैसे मैंने आपको बताया कि इन दोनों डिजीज़ को ये काज करने में बाइस बनता है। अब रोमेटिक फीवर की Pathogenesis देख लेते हैं और उसके बाद ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस की Pathogenesis देख लेते हैं। रोमेटिक फीवर जो है इसमें इम्यूनोलॉजिकल क्रॉस रिएक्शन होता है बैक्टीरिया के एंटीजन में और हार्ट में और जॉइंट में। आप देखें कि इम्यूनोलॉजिकल क्रॉस रिएक्शन क्या होता है। इम्यूनोलॉजिकल क्रॉस रिएक्शन ये होता है कि ये एंटीबॉडी जो है वो उस एंटीजन के खिलाफ ना बने जिससे रिलेटेड, उस प्रोटीन के खिलाफ ना बने जिससे रिलेटेड एंटीजन था, तो इसलिए उसको क्रॉस रिएक्शन बोला जाता है। और इसमें बैक्टीरियल एंटीजन है और जिस पे ये जाके एक्ट करेगा वो हार्ट है और जॉइंट टिश्यू है। हार्ट की डिजीज़ आपने देखा रोमेटिक फीवर में हो रही थी, जॉइंट की डिजीज़ भी हो रही थी, आपने देख लिया। तो इस तरह कुछ ये Pathogenesis करवा रहे हैं। सिंपल है यार, इम्यूनोलॉजिकल क्रॉस रिएक्शन बस। तो antibody against streptococcal M protein बनती है, फिर बैक्टीरिया का जो एंटीजन है वो एम प्रोटीन बना देता है, उसके खिलाफ एंटीबॉडी बन जाती है। ठीक है, बस इतनी सी कहानी है। और ये किस में बनती है? मायोसिन इन कार्डियक टिश्यू। जो कार्डियक टिश्यू का कंट्रेक्टाइल यूनिट है मायोसिन, उसके अंदर ये बन रही होती है। ठीक है, उसके बाद एक्यूट ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, इसकी क्या Pathogenesis है? इसमें भी वही है, इम्यूनोलॉजिकल है तो इम्यून कॉम्प्लेक्स बन रहा है। किस किस के दरमियान पर है? स्ट्रेप्टोकोकल एंटीजन आ रहा है बैक्टीरिया का, उसके खिलाफ जो एंटीबॉडी बन रही है उसको कम्प्लेक्स बन रहा है और वो ग्लोमेरुलर मेम्ब्रेन में इंट्रैप्ट हो जाता है। सिंपल सी बात है। एक दो बात और याद रखनी है कि जब ये इंट्रैप्ट होगा तो ज़ाहिर बात है इन्फ्लेमेशन हो रही है तो वो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को एक्टिवेट करेगी। या आपने Pathogenesis पैथोलॉजी में भी पढ़ा होगा इन्फ्लेमेशन वाले में कि उसके बाद सी फाइव है जो मेन है वो न्यूट्रोफिल को अट्रैक्ट करेगा, जो कि बॉडी के डब्ल्यू बी सी सेल्स होते हैं। तो वो क्या करेंगे, आगे प्रोटीएज को रिलीज़ करवाएंगे। प्रोटीएज का काम ही है कि प्रोटीन तोड़ेगा, इन्फ्लेमेशन करवाएगा, उसके अलावा वो फिर जाके डैमेज करना शुरू कर देगा ग्लोमेरुलाई को। तो मेन ये दो तीन बातें याद रखनी है, इम्यून कम्प्लेक्स, कॉम्प्लीमेंट और प्रोटीएज, बस ख़त्म ही कहानी इसकी। उसके बाद जो हमारे पास डिजीज़ रह गई हैं टॉक्सीजेनिक, उसके लिए हमें क्या क्या याद रखना है। टॉक्सीजेनिक में हमारे पास क्या क्या था? स्कारलेट फीवर था, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम था। ठीक है, अब जो स्कारलेट फीवर है उसके रैश जो हैं वो होते हैं एक टॉक्सिन से काज होते हैं, एरेथ्रोजेनिक टॉक्सिन। ये जो होता है सुपर एंटीजन है। सुपर एंटीजन क्या होता है? सुपर एंटीजन ये होता है कि अगर कोई एंटीजन बहुत ही ज़्यादा इम्यून रिस्पॉन्स को एक्टिवेट कर दे, बहुत ज़्यादा टी सेल्स या साइटोकाइंस को बनाना शुरू कर दे, तो उसको सुपर एंटीजन कहा जाता है। अगला जो है टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम, उसकी Pathogenesis में एक लफ्ज़ याद रखना है कि pyogenic exotoxin A. Exotoxin A ये हमने ऑरियस में भी पढ़ा था, इसमें ए और सी होता है, तो ए सी भी याद रखना है आपने, ये सुपर एंटीजन वही बात हो गई।
उसके बाद जो है एक और है एक्सोटॉक्सिन बी। अब ये टॉक्सीजेनिक डिजीज से रिलेटेड नहीं है, ये स्किन से रिलेटेड डिजीजेज में है, जो हमने नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस पढ़ा था स्किन डिजीजेज में। अब स्किन में आपने लेसिथीन वो के अलावा ये भी याद रखना है कि एक्सोटॉक्सिन बी भी है जो नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस करवाता है। कैसे करवाता है? वही प्रोटीएज को कर देगा एक्टिवेट, फिर वो डिस्ट्रॉय टिश्यू को टिश्यू को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देगा बहुत तेज़ी से, तो इसलिए इसको फ्लैश ईटिंग स्ट्रेप्टोकोकाई भी कहा जाता है। ये मेन वर्ड्स हैं, आपने ये याद रखने हैं। उसके बाद इसमें दो किस्म के लाइसिन बनते हैं, यहाँ पे आप देखें टॉक्सिन्स एंड हीमोलाइसिन, दो किस्म के लाइसिन है, ये भी आपने याद रखने हैं। इसीलिए मैं कह रहा था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत ज़्यादा एम सी क्यूज़ और एस सी क्यू वगैरह बन सकते हैं, इसीलिए इसको बहुत ही डिटेल में डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ में क्या होता है कि हीमोलाइसिन है, ये ज़ाहिरी बात है, ये स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ यानी ऑक्सीजन लेबाइल है, labile mean oxygen loving, oxygen को अट्रैक्ट करती है, लेकिन जो ये इनएक्टिवेट हो जाती है ऑक्सीडेशन से, और इसके ख़िलाफ़ ही एंटी स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ एंटीबॉडी बनती है। तो हमने इसको इसलिए याद रखना है कि ये हमारे लिए डायग्नोस्टिक होती है, ये बैक्टीरिया में स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ, क्योंकि रोमेटिक फीवर जब होगा पेशेंट को तो इसके ख़िलाफ़ ही एंटीबॉडी बनना शुरू हो जाएगी, तो ये हमने इसके लिए डायग्नोसिस के लिए इसको याद रखना है। दूसरी जो है स्ट्रेप्टोलाइसिन एस, इसको भी हम डायग्नोसिस में इसकी इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा कि ये भी हीमोलाइसिन है, लेकिन ये ऑक्सीजन स्टेबल है। इन दोनों में डिफरेंस आपने याद रखना है, ये ऑक्सीजन स्टेबल, ये ऑक्सीजन लेबाइल, ये एक्टिवेट नहीं होती ऑक्सीडेशन से, ये इनएक्टिवेट हो जाती है। इसके अलावा इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि बीटा हेमोलिटिक कॉलोनीज जो बनेंगी इस पायोजीन्स की, उसमें ये दोनों इन्वॉल्व हैं, स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ एन एस। इसको हम आगे जाके डिस्कस करेंगे अभी। <clears throat> चलो जी, Pathogenesis भी ख़त्म हो गई अल्लाह अल्लाह करके। उसके बाद लेकिन उम्मीद है कि आपको सब समझ आ गया होगा, क्योंकि मेन आपको सही समझ आ गया होगा। अब आप चल कर लेते हैं characteristics को डिस्कस। इसमें क्या है कि अब हम स्ट्रेप्टोकोकाई को डिस्कस कर रहे हैं तो gram-positive cocci तो सेम आ रहा है, ठीक है, चेन्स इसमें आ जाएंगे क्योंकि स्ट्रेप्टो मीन्स चेन्स, स्टेफलो था तो क्लस्टर्स थे जो ग्रेप लाइक बन रहे थे, अब यहाँ पे स्ट्रेप्टो है तो चेन्स बन रही हैं। कैसी चेन्स होती हैं आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख सकते हैं कि ये यहाँ पे एक चेन किस्म की एक पिक्चर बनी हुई है, तो आपने इससे इसको याद रखना है। इसमें बीटा हेमोलिटिक कॉलोनीज बनती हैं। अब आप देखें कि beta haemolytic colony staph aureus में बन रही थी, उसके बाद अगले दो बैक्टीरिया में नॉन हीमोलिटिक थे, अब इसमें फिर बीटा हेमोलिटिक कॉलोनीज बन रही हैं, तो ये फ़र्क आपने याद रखना है लाजमी से।
उसके बाद क्या है कि अब हम कैसे उसको डिटरमाइन करते हैं कि बीटा हेमोलिटिक है, अल्फ़ा है, गैमा है, क्योंकि बहुत सारी होती हैं ना। तो ये antigenicity of the cell wall, के सेल वाल की जो एंटीजेनिसिटी होती है सेल वाल कार्बोहाइड्रेट की, उसकी बिना पे हम जज करते हैं कि बीटा है, अल्फ़ा है, गैमा है। तो ये याद रखना है। इसमें एनकैप्सुलेटेड होती है, एक कैप्सूल होता है। और इसके अलावा जो बीटा हेमोलिटिक है इसका जो मतलब होता है वो यही होता है कि कंप्लीट ब्रेकडाउन ऑफ आरबीसीज, कि पूरी ब्रेकडाउन करवा देता है आरबीसीज की। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यूज़ में आ सकता है, ये सारे इनमें से आ सकता है, इसमें से बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज़ बन सकते हैं। इसके अलावा हीमोलाइसिस करवाता है ये स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ और एस की वजह से। <clears throat> अब आप यहाँ पे देखें कि स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ एन एस मैंने आपको बताया था कि वो बीटा कंप्लीट ब्रेकडाउन और बीटा हेमोलिटिक कॉलोनीज में इन्वॉल्व है, तो आपने यहाँ पे देख लिया। अब एक और डिफरेंशिएटिंग पॉइंट आपने याद रखना है, इसलिए मैंने इसको येलो कलर दिया है कि इसमें लेंस फील्ड क्लासिफिकेशन को आपने याद रखना है कि बेशक ये बीटा हेमोलिटिक ही है, लेकिन ये जो ग्रुप ए में आता है, ये ग्रुप ए याद रखना है और बीटा हेमोलिटिक, क्योंकि ये अक्सर कंफ्यूज हो जाता है बंदा इसमें। तो आपने इसमें याद रखना है कि ये ग्रुप ए में आता है, आगे ग्रुप बी और वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो लेंस फील्ड क्लासिफिकेशन आपने याद रखनी है, उसमें ये ग्रुप ए में इन्वॉल्व होता है। लेंस फील्ड क्लासिफिकेशन कौन सी है? ये कैटालेज जो नेगेटिव है उसकी बिना पर ये लेंस फील्ड क्लासिफिकेशन की गई थी। इसको आगे हम डिस्कस करेंगे लेबॉरेटरी डायग्नोसिस में। इस ये ए से यू तक होती है, लेकिन इसमें जो ये पायोजीन्स है ये ग्रुप ए में आता है। ठीक है, आपने इसमें से ये दो बातें लाजमी याद रखनी है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट जनरल में। इसमें थोड़ा सा मैंने आपको बताना था कि जो अल्फ़ा हेमोलिसिस क्या होती है, बीटा हेमोलिसिस क्या होती है, गैमा हेमोलिसिस, मतलब इन तीनों में थोड़ा बहुत डिफरेंस आपने याद रखना है। बीटा का तो हमने पढ़ लिया कि उसमें कंप्लीट लाइसिस ऑफ आरबीसीज हो रही है। अल्फ़ा का थोड़ा सा डिफरेंट है कि इसमें इनकम्प्लीट लाइसिस हो रही है आरबीसीज की, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इसके अलावा गैमा में तो हो ही नहीं रही यार, जान ही छुट्टी। उसके बाद यहाँ पे जो बीटा हेमोलिटिक है उसमें क्लियर जोन बनता है haemolysin enzyme O N S की वजह से, ये हमने पढ़ लिया, ठीक है। लेकिन जो अल्फ़ा हेमोलिसिस है उसमें ग्रीन जोन बनेगा। ज़ाहिर बात है कि आरबीसीज कंप्लीट लाइसिस नहीं हो रही उसकी, तो कोई और ही कलर देगा, जैसे ये ग्रीन दे रहा है। ग्रीन कलर किस में होता है? बिलीवर्डन में होता है, क्योंकि अब हीमोग्लोबिन नहीं बन रही तो कोई और कोई और पिगमेंट ही बनेगा, तो बिलीवर्डन बन जाता है यहाँ पे। उसके बाद जो है इन तीनों को हम किस बुनियाद पर जज करते हैं, वो सी कार्बोहाइड्रेट होती है जो कि एंटीजन होता है सेल वाल में, वो डिटरमाइन करता है कि ये अल्फ़ा होगा, बीटा होगा, गैमा होगा, जो भी होगा। इसके अलावा ये लेंसिफाइड ग्रुप को भी डिफ्रेंशिएट करता है कि ग्रुप ए होगा, बी होगा, जो कौन सा होगा, ठीक है। ये आपने याद रखना है, ये तीन का डिफरेंस एक एक और एक ये मेन जो इसकी काज बनता है।
अब आते हैं लेबॉर्ट्री डायग्नोसिस पे। हम इसमें जो है सबसे पहले ग्राम स्टेनिंग है। ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में सबसे पहला टेस्ट तो है ही ग्राम स्टेनिंग, लेकिन वो इतना ज़्यादा इसमें यूज़फुल नहीं है। सपुरेटिव इन्फेक्शंस के लिए मोस्टली यूज़ किया जाता है, लेकिन इसके लिए इतना ज़्यादा यूज़फुल नहीं है। मेन टेस्ट आपने सबसे पहला याद रखना है ब्लड एगार। ज़ाहिर बात है बीटा हेमोलिटिक कॉलोनीज बन रही थी। अब आप देखें ब्लड एगार आरियस में आया था क्योंकि उसमें भी बन रही थी, तो ये आपने डिफरेंस मतलब सेम जो चीज़ थी वो याद रखनी है। कैसे हम करते हैं कि हम थ्रोट स्वैब से उसका सैंपल वगैरह ले देते हैं, जिसको सोर थ्रोट हुआ हुआ था पेशेंट को, तो फिर उससे हम डायग्नोज करते हैं। तीसरी जो यहाँ पे टेस्ट है वो है कैटालेज नेगेटिव। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताऊँ कि जितने भी स्ट्रेप्टोकोकाई हैं पाँच के पाँच सब कैटालेज नेगेटिव हैं, मतलब बात ही ख़त्म। आगे अब आपको याद ही नहीं करना, आप एक लफ्ज़ याद कर लो कैटालेज नेगेटिव, बस क्लियर। सब में है स्ट्रेप्टोकोकाई जितने भी हैं पाँच के पाँच सब में कैटालेज नेगेटिव है। और यही लेंस फील्ड क्लासिफिकेशन है, उस इसी की बुनियाद पे बनाई गई थी। कैटालेज क्या है? ये एंजाइम है जो कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड को वाटर और ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देता है। इसमें यह खासियत होती है, लेकिन ये इसको नहीं कर सकता क्योंकि ये नेगेटिव है। ठीक है, अगला जो इसका जो मेन टेस्ट है वो है बेसिट्रेसिन सेंसिटिव। ये लाजमी याद रखना है, ये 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 अगर याद हुआ तो आप कोई भी सिनेरियो कर लोगे। बेसिट्रेसिन क्या है? ये सेल वाल इनहिबिटर है, इसमें ये सेंसिटिव है लेकिन ये उसकी ग्रोथ को इनहिबिट कर देता है। ये दो लफ्ज़ याद रखना है। अब सेंसिटिव से बंदे को लगता है कि नहीं ये ग्रोथ को इन्हेंस करेगा, लेकिन नहीं, ये इनहिबिट ही करता है उसकी ग्रोथ को। ठीक है, अगला जो टेस्ट है वो एलाइजा टेस्ट है। ये टेस्ट भी आप बहुत सुनोगे आगे जाके भी। एलाइजा मीन्स क्या है कि enzyme linked immunosorbent assay. Immune, देखें यहाँ पे इम्यून का लफ्ज़ आ गया, यानी ये ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकल एंटीजन जो थ्रोट में बन रहे होते हैं उसको डिटेक्ट कर लेता है। अब जो इलाइजा टेस्ट है ये जो एंटीबॉडी को बेसिकली डिटेक्ट करता है, लेकिन यहाँ पे ये एंटीजन को डिटेक्ट कर रहा होता है जो स्ट्रेप्टोकोकल ए का होता है। ये आपने याद रखना लाजमी। ये तो हो गए जनरल टेस्ट जो इसमें यूज़ होते हैं। कुछ टेस्ट बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक हैं। आप यहाँ पे देखें इसका कलर चेंज है, यहाँ पे मैंने इसीलिए किया ताकि याद रखने के लिए। सबसे पहला है ए एस ओ यानी एंटी स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ एंटीबॉडी। जैसे मैंने आपको बताया था कि वो डायग्नोसिस में हेल्प करता है। किसकी डायग्नोसिस में? रोमैटिक फीवर की डायग्नोसिस में, कि वो उसका प्रीवियस एक्सपोजर हुआ था नहीं हुआ था, उसमें ये हेल्प करता है एंटी स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ। इसके अलावा जो दूसरा टेस्ट है वो है antibody to streptococcal D N A B. अब बी का मैंने आपको बताया था कि ये ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस में यूज़ होता है। एक्यूट ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस को चेक करते हैं कि उसको पहले कोई स्किन इन्फेक्शन तो नहीं हुआ हो, जैसे एम्पीटिगो वगैरह या कुछ भी। इसके प्रीवियस रोमैटिक फीवर का भी हम भी चेक करते हैं कि उसको फैरिंजाइटिस तो पहले नहीं हुआ हुआ। तो ये दो टेस्ट आपने लाजमी से याद रखने हैं, ये बहुत स्पेशल हैं इनके diseases के लिए, ये थोड़े जर्नल हैं, सबके लिए यूज़ कर सकते हैं।
तो ये चार दो छः ये टेस्ट आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट जाते हैं, ये कुछ पिक्चर्स हैं यहाँ पे कि आप देख सकते हैं कि ये जो शॉर्ट एरो है यहाँ पे दिखाया गया है कि इसमें ये अल्फ़ा हेमोलिसिस हो रही है, और ये जो ये ब्लड एगार है उसमें दिखाया गया है कि ये अल्फ़ा हेमोलिसिस और यहाँ पे ये बीटा हेमोलिसिस हो रही है। यहाँ पे ये बिल्कुल क्लियर जोन है। तो ये डिफ्रेंशिएट करने के लिए दिखाया गया है कि एक पेशेंट का थ्रोट स्वैब से लिया गया और फिर उसका ब्लड एगार किया तो उसमें ये रिजल्ट्स वगैरह आए। एक दूसरी यहाँ पे एगार दिखाया गया है, उसमें बेसिट्रेसिन टेस्ट किया गया है। उसमें क्या दिखाया गया है कि आप यहाँ पे देखें इसमें बीटा हेमोलिसिस हो रही है, इसमें ये अल्फ़ा हेमोलिसिस हो रही है पार्शियल, और यहाँ पे बिल्कुल नहीं हो रही। अब यहाँ पे आप देखें कि ये बेसिट्रेसिन सेंसिटिव है, ये उसकी ग्रोथ को इनहिबिट कर रहा है। यहाँ पे कलर नहीं है रेड, आप यहाँ पे देख सकते हैं आसानी के साथ। तो ये चीज़ आपने यहाँ पे याद रखनी है। लेबॉरेटरी डायग्नोसिस भी हो गई। उसके बाद जो है Treatment पे आते हैं इसकी। फाइनली हम Treatment पे भी आ चुके हैं। <clears throat> तो हम ये इसके लिए पेनिसिलिन जी देंगे या एमोक्सिसिलिन देंगे, क्योंकि ये ड्रग ऑफ चॉइस हैं, इसके खिलाफ कोई रेजिस्टेंस पैदा नहीं होती। पीछे हमने देखा कि रेजिस्टेंस पैदा हो रही थी बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया में, तो इसमें ये जो ड्रग ऑफ चॉइस है आप देख सकते हैं एमोक्सिसिलिन और पेनिसिलिन, पेनिसिलिन जी। इसके अलावा कुछ लोग जो हैं एजिथ्रोमाइसिन और क्लेथ्रोमाइसिन भी देते हैं, लेकिन बहुत सारी कम्युनिटीज़ ऐसी हैं कि उसके खिलाफ रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है, लेकिन जो पेनिसिलिन जी है, एमोक्सिसिलिन है, इसमें रेजिस्टेंस पैदा नहीं होती, तो इसीलिए ये ड्रग ऑफ चॉइस है। ड्रग ऑफ चॉइस मीन कि आप फर्स्ट लाइन ड्रग आप सबसे पहले दोगे उसको, ठीक है। आगे जाते हैं, इसकी लास्ट पे आ गए हैं हम, प्रिवेंशन पे। फाइनली हम ख़त्म करने वाले हैं। उसके बाद आप आराम से म्यूज़िक सुनना यार, आराम से सुनना, क्योंकि इसके बाद बनता भी है। इतनी देर अगर आपने देख लिया है ना इस वीडियो को तो आपका बनता है, आप म्यूज़िक सुनो। पेनिसिलिन सबसे पहले हम उसको देंगे प्रिवेंशन के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग ठीक हो जाते हैं इसमें, फिर उनको रिकरेंट, रिकरेंट मीन दोबारा उनको फैरिंजाइटिस हो जाता है, दोबारा इन्फेक्शन होना शुरू हो जाता है, दोबारा हार्ट वाल्व्स डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। तो उसके लिए हम पेनिसिलिन जी उसको रिकमेंड करते हैं, देते रहते हैं। इसके अलावा स्किन से फैलता है, हैंड वॉशिंग करें, मतलब क्योंकि वैक्सीन तो इसकी है नहीं। अब वैक्सीन नहीं है तो ज़ाहिर बात है हम कुछ ड्रग्स देंगे या कुछ मतलब वैसे ही प्रिवेंशन वगैरह करेंगे तो तभी बच सकते हैं। तो ये इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। तो यहाँ पे हुआ ये बैक्टीरिया ख़त्म। अब मैं इसका क्विकली रिव्यू करता हूँ ताकि आपको हर चीज़ दोबारा से समझ आ जाए। सबसे पहले आपने इस पिक्चर को याद रखना है, इस लेडी की पिक्चर को जिसका सोर थ्रोट हुआ हुआ है। इन सब के नाम याद रखने हैं, चार ये सेम है, एक डिफरेंट है, इनके दूस, दूसरे नेम याद रखने हैं। उसके बाद डिजीजेज तीन किस्म की हैं, सपुरेटिव, नॉन सपुरेटिव और टॉक्सिजेनिक। सबसे पहली जो लोकल पायोजेनिक इन्फेक्शन है, इसमें सबके नाम आपको लाजमी याद हो यार, आप बीच में डिटेल ना करो याद, आपने समझना था समझ लिया, समझने के लिए आप पढ़ो, लेकिन जो आपने याद रखना है वो मेन बात एक एक लफ्ज़ है।
पांच लफ्ज़ हैं बस। सबसे पहला जो फैरिंजाइटिस है, बाकी सारी स्किन डिजीजेज हैं, इम्पेटिगो, सेलुलाइटिस, एरिसिपेलास और नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस, ठीक है। ये आपने ओस्पीज़ के लिए याद रखना है क्योंकि ये ओस्पी स्टेशन में बहुत ज़्यादा पड़ी होती हैं, तो वहाँ आप ये आपके लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। उसके अलावा डेसिमिनेटेड इन्फेक्शन में सेप्सिस और एंडोकार्डाइटिस याद रखने हैं। अब ये जो इसमें है फैरिंजाइटिस आपने लाजमी याद रखना है, एरिसिपेलास जो इसमें मेन हो रहा है और नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस। उसके बाद जो है इम्यून मेडिएटेड डिजीजेज में दो मेन डिजीजेज जो इसी में ही होती हैं, रूमेटिक फीवर और ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, बस दो लफ्ज़ हैं यार। टॉक्सीजेनिक में स्कारलेट फीवर और toxic toxic shock, toxic shock और में भी होता है, मेन जो है स्कारलेट फीवर। उसके बाद हैबिटेट में थ्रोट स्किन और transmission रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स। उसके बाद एंजाइम चार नाम याद रख लो यार, और किस किस डिजीज़ में वो इन्वॉल्व है वो याद रख लो। Hyaluronidase, skin disease, streptokinase, heart disease, DNase, glomerulonephritis, IgA B glomerulonephritis. Immunological pathogenesis में भी बस ये चार नाम याद रखने हैं कि एंटीबॉडी बनेगी, एम प्रोटीन इन्वॉल्व होगी, और इसके अलावा इसमें इम्यून क्रॉस रिएक्शन होगा और इसमें जो है कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेट होगा, और बस वो चीज़ें। टॉक्सिन्स डिजीज़ में आपने ये टॉक्सिन याद रखना है, erythrogenic toxin, scarlet fever, pyogenic exotoxin A toxic shock के लिए, ठीक है। एक्सोटॉक्सिन बी ये आपने लाजमी याद रखना है नेक्रोटाइजिंग फेशिलाइटिस के लिए। बाकी दो स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ और एस वो डायग्नोस्टिक हैं। characteristics में चेन्स याद रखना है, बीटा हेमोलिटिक कॉलोनी याद रखनी है, Lancefield classification group A याद रखना है, ठीक है। उसके बाद जनरल में अल्फा बीटा और गैमा इनमें याद रखना है इनकम्प्लीट, कंप्लीट और नो लाइसिस, ठीक है। किस बुनियाद पे? सी कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। लेबोरेटरी डायग्नोसिस में ग्राम स्टेनिंग हेल्पफुल नहीं है, ब्लड एगार, कैटालेज और बेसिट्रेसिन एलाइजा, ये जनरल टेस्ट आपने याद रखने हैं। ये स्पेसिफिक टेस्ट दो याद रखने कि A S O rheumatic fever के लिए और antibody to streptococcal DNase उसके लिए ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, ये ओएसपी के लिए हो गई। उसके बाद Treatment में drug of choice penicillin G और एमोक्सिसिलिन और अल्टरनेटिव्स भी आप दे सकते हैं जैसे यहाँ पे है। Prevention में वही पेंसिलिन देना है, हैंड वॉशिंग है, वैक्सीन नहीं है, बस काम खलास ख़त्म। तो यहाँ पे हुआ ये बैक्टीरिया ख़त्म, और आप भी लगता है इसको सुन सुन के ख़त्म हो ही चुके होंगे, तो आप भी बेहतर है कि रेस्ट कर लो, सॉन्ग्स भी सुन सकते हो, म्यूज़िक सुन लो यार, आप बनता है आपका, आराम से सुनो। और उस म्यूज़िक सुनने से पहले यहाँ पे एक काम करो, इसको सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और अपने मेडिकल दोस्तों और जितने भी आपके जानने वाले हैं सबके साथ शेयर कर दो यार। भाई ने इतनी मेहनत की है आपके लिए और आपका भी हक बनता है कि आप इसको आगे प्रमोट करो।
और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक और चैनल का लिंक है, उसको भी लाजमी से जाके सब्सक्राइब करो, उसको भी शेयर करो, उस पर भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स दिए हुए हैं। फजूल में सोशल मीडिया यूज़ करते हो, ए एम साइंस के इंस्टाग्राम पेज फॉलो करो, वहाँ पे आपको मेडिकल से रिलेटेड अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, अच्छी अच्छी पोस्ट होती हैं वहाँ पे। फेसबुक पेज पे भी आप लाजमी से जाके विज़िट करो, आपको बहुत ज़्यादा पता लग अच्छा लगेगा। ठीक है, इसके अलावा कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में बताओ, कोई क्वेश्चन है वो भी बताओ, उसका जवाब आपको मिल जाएगा, नया वीडियो उसके रिलेटेड बन जाएगी। ठीक है, इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट आप बात मैं आपको बता दूं कि आपने lab diagnosis, pathogenesis और diseases को लाजमी याद रखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया है, इससे सिनेरियो बहुत ज़्यादा बनते हैं, एमसीक्यूज बनते हैं, तो आपने इसको लाजमी से अच्छे से सुन लेना है। अगर समझ नहीं आए दोबारा सुन लो, लेकिन इसको लाजमी से आपने याद कर लेना है। तो बहुत शुक्रिया इस वीडियो को पूरा देखने का। नेक्स्ट मिलते हैं अगले स्ट्रेप्टोकोकाई के बैक्टीरिया में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।